क्या करें, बालों की हालत तो इतनी ज़्यादा ख़राब है कि टूटना झड़ना तो कम ही नहीं होते हैं, बहुत ज़्यादा रूखे सूखे हैं, ड्राई रहते हैं, स्टिकी बहुत हो चुके हैं बाल, ना ही कोई साइन है, साथ ही बालों की ग्रोथ तो बिल्कुल भी नहीं हो रही है। ये सब प्रॉब्लम से अगर परेशान हो चुके हैं तो आज इसका सॉल्यूशन आपको मिलने वाला है एक शैम्पू से। इसके लिए आपको अपने बालों को धुलना होगा इस मैजिकल शैम्पू से और इसका इस्तेमाल से आपके बालों की ग्रोथ तो तेज होगी ही, बालों में शाइन ऐड हो जाएगी, साथ ही साथ में बालों का टूटना झड़ना भी ख़त्म हो जाएगा। नमस्ते दोस्तों, वेलकम है आपका एक बार फिर से pink she पर। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को भी लाइक जरूर कर देना। तो हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे राइस का, यानी कि चावल का। नॉर्मल जो भी राइस आप खाते हो उसी को ले सकते हैं। लगभग चार चम्मच हमको यहाँ पे ले लेने होंगे राइस और इसके अंदर लगभग एक गिलास 200 से 250 एम एल आपको पानी डाल देना होगा और इसको लगभग आधे से एक घंटे के लिए इसी तरह से भीगने के लिए छोड़ देना होगा। अब हम इसको एक घंटे के लिए इसी तरह से रख देते हैं जिससे कि ये आराम से फूल जाएं, क्योंकि हम यहाँ पे चावल के पानी का इस्तेमाल करेंगे इसलिए चावलों को भिगो के रखना ज़रूरी है। इसके बाद में जो अगली चीज़ हम लेने वाले हैं वो है जिंजर, यानी कि अदरक। लगभग डेढ़ से दो इंच आपको ले लेना होगा अदरक का टुकड़ा और उसको हम कर लेंगे ग्रेट। आप चाहें तो पीस भी सकते हैं, क्रश भी कर सकते हैं, क्योंकि हमको यहाँ पे इस अदरक का जूस यानी कि जिंजर जूस चाहिए होगा। लगभग दो चम्मच आपको जिंजर जूस ले लेना होगा। अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। अदरक का जूस नए बालों को उगाने में मदद करता है, साथ ही ये बालों को बहुत तेज़ी से लंबा, घना और मोटा भी बनाता है। इसलिए अदरक के जूस का हमको अपने बालों में इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए, जिससे कि बालों का टूटना झड़ना कम हो जाए और बाल मजबूत और हेल्दी बने। तो इस तरह से हमने यहाँ पे जिंजर जूस निकाल लिया। ये लगभग दो चम्मच जिंजर जूस होगा। ग्रेट करने के बाद में हमको स्ट्रेनर की मदद से प्रेस कर करके इसका जूस निकाल लेना होगा। इसके बाद में हमको कोई कंटेनर या फिर बॉटल वगैरह ले लेनी होगी। इसके अंदर हमको ऐड करना होगा शैम्पू। जो भी शैम्पू से आप अपने बालों को धुलना पसंद करते हो वो वाला ले सकते हैं। एक बार के इस्तेमाल के लिए जितना शैम्पू आपके बालों में लगता हो उतना ले लीजिए। ऐसे शैम्पू का इस्तेमाल नहीं कीजिए जिससे बाल धुलने के बाद में ड्राई और फिजी हो जाते हों। किसी माइल्ड शैम्पू का ही इस्तेमाल करना है। अब जो हमने जिंजर जूस निकाल के पहले रखा हुआ था उसको भी इस बॉटल के अंदर डाल देंगे। अब जो हमने चावल पहले भिगो के रखे हुए थे उनको भी देख लेते हैं। अच्छे से चावल भीग चुके हैं और पानी भी इसका वाइटिश हो गया है, यानी कि चावल की जो भी क्वालिटीज़ हैं वो इस पानी के अंदर आ चुकी होंगी। यही पानी हमको चाहिए होगा। अब इस पानी को हम किसी अलग बाउल में निकाल के रख लेते हैं। अब ये जो चावल हमारे पास बचे हुए हैं इनको आप खाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद में बॉटल के अंदर जो हमने जिंजर जूस और शैम्पू को डाला था उसी बॉटल के अंदर इस राइस वाटर को ट्रांसफ़र कर लेंगे किसी कीप की मदद से। राइस वाटर के बारे में तो आपने काफ़ी सुना ही होगा कि ये बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। इसके अंदर जो भी क्वालिटीज होती हैं वो हमारे बालों को एक्स्ट्रा शाइन देती हैं, बालों का टूटना झड़ना कम करती हैं और बालों की ग्रोथ भी तेज़ करती हैं। इसलिए राइस वाटर का कभी-कभी इस्तेमाल हमें अपने बालों में ज़रूर करना चाहिए। इसके बाद में हमें इसे अच्छे से सेक कर लेना होगा और ये हमारा शैम्पू बनके तैयार हो चुका है। अब इस शैम्पू से आप अपने बालों को धोएंगे तो आपके बालों में एक नई जान आ जाएगी। इस शैम्पू को आप हफ्ते में दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी आपको बालों को धुलना हो तभी आप इसको बनाइए और तुरंत अपने बालों को धुल लीजिए, क्योंकि ज़्यादा दिन तक बना के रखने से इसकी क्वालिटीज़ में भी थोड़ा फ़र्क आ जाता है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना और हाँ, pink she चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं आपसे मिलूंगी ऐसे ही किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।